हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel The Phidias Academy में। बेटा आज की क्लास का टॉपिक रहेगा कंडीशनल सेंटेंसेस, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है किसी भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आप चाहे ssc के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, dsssb का एग्जाम देना चाह रहे हैं, केवीएस या बैंकिंग या कोई भी competitive exam है, उसमें मैक्सिमम चांसेस रहते हैं कि इस टॉपिक से इंग्लिश में क्वेश्चन आता ही है। I am Shrikant and I will be taking your English classes on this channel. I will try to make things as simple as possible so that everyone can understand the concept. तो शुरू करते हैं बेटा आज का अपना टॉपिक कंडीशनल सेंटेंसेस। अब कंडीशनल सेंटेंसेस सबसे पहले होते क्या हैं बेटा, इसकी अलग-अलग डेफिनेशंस आप पढ़ सकते हैं। Conditional sentence is a type of sentence that states a condition and the outcome of that condition occurring. Conditional sentence एक टाइप का सेंटेंस होता है जो एक कंडीशन स्टेट करता है, आपको बताता है, और अगर वो कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो उस कंडीशन का क्या आउटकम रहेगा वो हमें बताता है। जैसे for example, if you work hard you will succeed. अगर आप मेहनत करते हैं तो आप कामयाब हो जाएँगे। तो आपका कामयाब होना किस पे डिपेंड करता है बेटा? एक कंडीशन पे। कंडीशन कौन सी? आपका मेहनत करना। तो इस टाइप के जो कंडीशन, अ, सेंटेंसेस होते हैं बेटा, उनको हम बोलते हैं कंडीशनल सेंटेंसेस। या दूसरी डेफिनेशन हिंदी में आए तो जब किसी कार्य का होना दूसरे कार्य के होने पर निर्भर करता है तो ऐसे वाक्यों को हम कंडीशनल सेंटेंस कहते हैं। एक और डेफिनेशन यूज कर सकते हैं हम, conditional sentences are used to speculate about what could happen, what might have happened and what we wish would happen. तो इस कंडीशंस के अकॉर्डिंग, इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हम कंडीशनल सेंटेंसेस को अगर कैटेगराइज करें तो हम बोल सकते हैं कि कंडीशनल सेंटेंस हमें बताता है कि क्या हो सकता है, मतलब फ्यूचर की बात करता है। जैसे अभी मैंने एग्जांपल दिया, अगर हम पढ़ेंगे तो हम कामयाब हो जाएँगे। What might have happened past की बात करता है कि पास्ट में अगर ऐसा होता तो वैसा होता, मतलब वो चीज हो चुकी है ऑलरेडी, तो पास्ट की बात करता है। और एक what we wish would happen, एक इमेजिन्ड कंडीशन इसमें आ जाती है जहाँ हम कल्पना करते हैं, विश करते हैं कि ऐसा हो जाए। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं बेटा। If you work hard you will get the job. अगर आप मेहनत करोगे तो आपकी जॉब लग जाएगी। तो यहाँ ये कंडीशन डिनोट करता है कि अगर आप मेहनत करोगे तो आपकी जॉब लग जाएगी। ये कंडीशन है, ये उसका आउटकम है। I would have been happy if you had called me on my birthday. मैं खुश होता यदि आप मेरे बर्थडे पे मुझे कॉल करते। इसका मतलब बर्थडे पे कॉल नहीं किया गया है तो वो खुश नहीं हुआ, ये इवेंट ऑलरेडी पास्ट में हो चुकी है।
ये एग्जाम्पल जो है ये फ्यूचर में बात करता है। If I were you I would study more, अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं और ज्यादा मेहनत करता, मतलब हूँ नहीं होता। तो यहाँ क्या है, कहीं ना कहीं इमेजिनेशन की बात हो रही है, इमेजिन्ड कंडीशन या इमेजिनेशन की बात हो रही है। तो इस टाइप से हम कंडीशनल सेंटेंसेस को कैटेगराइज कर सकते हैं, फ्यूचर के, पास्ट के, या हम अपने इमेजिनेशन का यूज करते हैं। अगर हम थ्योरी में जाते हैं बेटा, आपको अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग टाइप के मिलेंगे। आप पढ़ोगे जीरो कंडीशनल्स हैं, जीरो कंडीशनल्स में कुछ नहीं होता, जो जनरल ट्रूथ है हमारे उसकी बात हम करते हैं तो उसको हम जीरो कंडीशनल सेंटेंस बोल देते हैं। जैसे for example, when people smoke their health suffers, अगर लोग स्मोकिंग करेंगे तो उनकी सेहत बिगड़ेगी। If you heat ice it melts, अगर आप आइस को हीट करोगे तो वो मेल्ट हो जाएगी। तो इस तरह से जीरो कंडीशनल, फर्स्ट कंडीशनल जो फ्यूचर के बारे में बात करता है, सेकंड कंडीशनल में अनरियलिस्टिक इमेजिन्ड बातें आ जाती हैं, एक थर्ड कंडीशनल हो जाता है जो पास्ट में ऑलरेडी हो चुका है, इम्पॉसिबल है जो घटना जो ऑलरेडी हो चुका है, अब उसको चेंज नहीं किया जा सकता। तो थ्योरेटिकल बहुत सारी बुक्स में अलग-अलग चीज़ें आएंगी, हम थ्योरी पे फोकस ना करके हमारा क्लास का जो फोकस रहेगा वो एग्जाम क्वेश्चंस पे ज़्यादा रहेगा, उसी को लेके ये क्लास डिज़ाइन की गई है और मैं उसी को लेके आपको आगे प्रोसीड करेंगे। कंडीशनल सेंटेंसेस में बेटा हम कुछ कंडीशनल वर्ड्स का भी यूज करते हैं जिससे पता लगता है कि इस पार्ट में कंडीशन है। जैसे if, when, provided, as soon as, as if, until, unless, but for, ये सारे कंडीशनल वर्ड्स हैं। सेंटेंस के जिस पार्ट में ये वर्ड होंगे उसी में कंडीशन होती है। कंडीशनल सेंटेंस को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं बेटा, एक को इफ क्लोज बोलते हैं, एक को मेन क्लोज। इफ क्लोज में क्या होता है, जिसमें कंडीशन स्पेसिफाई करते हैं, जिसमें हम कोई कंडीशन बताएं, कोई कंडीशन अगर आप स्पेसिफाई कर रहे हो तो उस पार्ट को हम बोलते हैं इफ क्लोज। उस कंडीशन का जो आउटकम होगा, अगर वो कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो क्या आउटकम होगा या हुआ है, तो वो आता है आपका मेन क्लोज में। ये कोई फिक्स नहीं है कि इफ क्लोज पहले आना है सेंटेंस में, मेन क्लोज बाद में आएगा। मेन क्लोज पहले आ सकता है, इफ क्लोज बाद में आ सकता है, या इफ क्लोज पहले आ सकता है, मेन क्लोज बाद में आ सकता है। तो कंडीशनल सेंटेंसेस को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं बेटा, इफ क्लोज और मेन क्लोज। अब आते हैं कंडीशनल सेंटेंसेस की टाइप्स। तो basically exam point of view से चार कैटेगरीज में हम इसको डिवाइड करते हैं बेटा। पहली जो कैटेगरी है उसमें जो आपका इफ क्लोज है उसको हम रखते हैं बेटा प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस में, और मेन क्लोज को रखते हैं फ्यूचर इंडेफिनेट टेंस में। जिन बच्चों को टेंस के बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है उनको थोड़ा सा मैं बता देता हूं। प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस में हम यूज करते हैं बेटा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, या अगर कोई सिंगुलर चीज है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ हम एस ई एस का यूज करते हैं। फ्यूचर इंडेफिनेट में हम सिंपल यूज करते हैं शेल या विल। तो ये फ्यूचर इंडेफिनेट में यूज करेंगे शेल विल, इसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। प्रेजेंट इंडेफिनेट में यूज करेंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या उसके साथ एस ई एस।
अब यहाँ क्या करना है बेटा, जो आपका कंडीशनल पार्ट होगा उसको रखना है प्रेजेंट इंडेफिनेट में और मेन क्लोज को रखना है फ्यूचर इंडेफिनेट में। जैसे आप एग्जांपल देखोगे, if I go to Delhi, यदि मैं दिल्ली जाऊँगा, I will bring a gift for you, तो मैं आपके लिए गिफ्ट लाऊँगा। अब यहाँ दोनों बात फ्यूचर की हो रही है, यदि मैं दिल्ली जाऊँगा, जाऊँगा मतलब future, I will bring a gift for you, तो मैं आपके लिए गिफ्ट लाऊँगा, तो फ्यूचर की बात करते हैं। लेकिन जो कंडीशन वाला पार्ट है उसको फ्यूचर में नहीं रखना बेटा, उसको प्रेजेंट इंडेफिनेट में रखना है, इसीलिए यहाँ आई के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज हमने किया है। If you attend the class regularly you will understand the concepts, अगर आप क्लास रेगुलरली अटेंड करोगे तो आपकी समझ में सारे कंसेप्ट्स आ जाएँगे। तो इस टाइप के जो होते हैं वो फर्स्ट कैटेगरी आती है कंडीशनल सेंटेंसेस की, जिसमें जो इफ कंडीशन है या इफ क्लोज है उसको प्रेजेंट इंडेफिनेट में हम रखते हैं बेटा, और मेन क्लोज को हम फ्यूचर इंडेफिनेट में रखते हैं, उसमें हम शेल विल का यूज करते हैं। सेकेंड टाइप के जो कंडीशनल सेंटेंसेस होते हैं बेटा, उसमें इफ क्लोज रहता है आपका पास्ट इंडेफिनेट में, और मेन क्लोज में हम यूज करते हैं सब्जेक्ट, उसके साथ वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जैसे if he came to me, came आ गया। अब पास्ट इंडेफिनेट जिसको नहीं पता है मैं बता देता हूं बेटा, पास्ट इंडेफिनेट में हम वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज करते हैं। If he came to me, came second form होगी, I would teach him, तो वुड लगाया आपने, सब्जेक्ट आ गया आई, फिर वुड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। थर्ड कैटेगरी जो आती है बेटा, उसमें इफ क्लोज को तो रखते हैं हम पास्ट परफेक्ट में, और मेन क्लोज में रखते हैं सब्जेक्ट वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म। पास्ट परफेक्ट में यूज क्या करते हैं बेटा हम, हैड और वर्ब की third form. If you had worked hard you would have passed, अगर तुमने मेहनत की होती तो तुम पास हो गए होते, मतलब पास नहीं हुआ है क्योंकि उसने मेहनत नहीं की है। हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ये पास्ट परफेक्ट में हो गया इफ क्लोज, और मेन क्लोज में हम यूज करेंगे वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म। इसी सेंटेंस को हम रीफ्रेज भी कर सकते हैं बेटा, इसमें हम शुरुआत हेल्पिंग वर्ब से कर सकते हैं हैड से, उसमें आपको इफ लगाने की जरूरत नहीं है। If you had work hard लिख दो या हैड you worked hard लिख दो, दोनों का मतलब सेम है कि अगर आपने मेहनत की होती। तो कई बार एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पे इफ का यूज नहीं करेगा या कोई कंडीशनल वर्ड यूज नहीं करेगा, शुरुआत हेल्पिंग वर्ब से कर देगा, इन्वर्जन लगा देगा, हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी, बाद में सब्जेक्ट आ जाएगा। तो ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, दोनों का मतलब सेम है। अब इसका क्वेश्चन क्या बनता है एग्जाम का भी डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा हिंट में दे देता हूं। इसमें करता क्या है बेटा, इन दोनों को मिक्स कर देते हैं। मिक्स कैसे करते हैं, आपका इफ क्लोज तो रहेगा पास्ट इंडेफिनेट में, और मेन क्लोज में वुड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज ना करके इसको कंबाइन कर देते हैं इसके साथ, मतलब पास्ट इंडेफिनेट के साथ वुड हैव वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा के आपसे एरर का क्वेश्चन पूछा जाता है, या आपका जो पास्ट परफेक्ट है if clause, उसके साथ वुड हैव का थर्ड फॉर्म का यूज ना करके वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज कर देते हैं। तो इन दोनों को मिक्स करके एरर का क्वेश्चन बनाया जाता है, जो अभी मैं डिस्कस करूँ आप लोगों के साथ, क्लियर हो जाएगा। एक लास्ट कैटेगरी बची है कंडीशनल सेंटेंसेस की, जब इमेजिन्ड कंडीशन हो, काल्पनिक स्थिति हो, उसमें करना क्या है, जो if clause होगा बेटा उसमें कोई भी सब्जेक्ट हो उसके साथ वर लगाएँगे और मेन क्लोज में जनरली वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज हम करते हैं। जैसे if I were a king I would make you my queen, अगर मैं एक राजा होता तो मैं तुम्हें अपनी रानी बनाता। If I were a king, हूँ नहीं होता। अब इसमें दो जगह एरर बन सकता है बेटा। पहला तो ये, आई के साथ हम जनरल उसमें बात करें तो वाज का यूज करते हैं, लेकिन यहाँ सब्जेक्ट कोई भी है, चाहे सिंगुलर है, प्लूरल है, फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड हो, थर्ड हो, सबके साथ हम वर का यूज करेंगे। पहला पॉइंट। तो एक एरर का क्वेश्चन यहाँ बन सकता है कि वर की जगह वाज दे देता, if I was a king, और आपसे एरर पूछ लेता, तो वाज नहीं आएगा, इमेजिन्ड कंडीशन है, तो सब्जेक्ट बेटा कुछ भी है उसके साथ आपको वर का यूज करना है। एक एग्जाम्पल और देखते हैं। If I were a bird, यदि मैं पक्षी होता, I would fly in the sky, तो मैं आसमान में उड़ता। तो यहाँ भी आई के साथ वर लगा है और मेन क्लोज में बेटा वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का हमने यूज किया है। तो ये बेसिकली चार टाइप के आपके कंडीशनल सेंटेंसेस हो गए बेटा। पहला जिसमें हम if clause को प्रेजेंट इंडेफिनेट में रखते हैं और मेन क्लोज को फ्यूचर में। सेकंड if clause को पास्ट इंडेफिनेट में, मेन क्लोज में वुड और वर्ब की first form. Third if clause past perfect में आता है और मेन क्लोज में वुड हैव थर्ड फॉर्म। और फोर्थ जो इमेजिन्ड कंडीशन है जिसमें हम किसी भी सब्जेक्ट के साथ वर का यूज करेंगे और मेन क्लोज में वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। कुछ एडिशनल टाइप्स भी होते हैं, जैसे अभी मैंने आपको बताया था, कई बुक्स में आप पढ़ोगे उसमें लिखा होगा जीरो कंडीशनल। तो जीरो कंडीशनल वो होता है बेटा जो आपको जनरल ट्रूथ बताता है, ये हमेशा सिंपल प्रेजेंट में रहते हैं। जैसे if you heat ice it melts, अगर आप आइस को हीट करोगे तो क्या होगा, वो मेल्ट हो जाएगी। तो ये ट्रूथ है, ये हमेशा सच रहेगा। तो इस टाइप के सेंटेंस जीरो कंडीशनल कहलाते हैं और ये आपके सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही रहते हैं। ये भी उसी का एग्जाम्पल है, the grass gets wet if it rains, अगर बारिश होगी तो ग्रास जो है वो वेट हो जाएगी, गीली हो जाएगी। If you take a vaccine shot you may get fever. अब कई बार हम क्या करते हैं बेटा, अगर आप एक वैक्सीन शॉट लेते हो तो आपको फीवर आ सकता है। अब ये फ्यूचर की बात कर रहा था, लेकिन हमने यहाँ शेल विल यूज ना करके किसका यूज किया है, मे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ऐसा जरूरी नहीं है कि आप हर सेंटेंस में शेल विल का यूज करो। अगर उसमें और कोई मॉडल फिट हो सकता है, जैसे इसमें मे आ सकता है, तो हम वहां पे और किसी मॉडल का भी यूज कर सकते हैं। हम मे का भी यूज कर सकते हैं, कैन का भी यूज कर सकते हैं, कुड का भी यूज कर सकते हैं। दूसरा जो इफ कंडीशन है उसको सिर्फ प्रेजेंट इंडेफिनेट में ना बना के हम प्रेजेंट परफेक्ट में भी बना सकते हैं। जैसे if you have finished the work you may leave.
हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में भी बना सकते हैं। If you are going to the party I will join you. या जैसे पास्ट परफेक्ट हो गया हैड सीन, उसमें हम वुड का यूज ना करके माइट का भी यूज कर सकते हैं। तो ये एडिशनल है टाइप्स, ये मैंने सिर्फ इसलिए बताया कि ये बन सकते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन जो चार मेन है उसी से लगभग पूछा जाता है, लेकिन ये भी पॉसिबिलिटी होती है तो आपको पता होना चाहिए। इसमें दो चीज़ों का ध्यान रखना बस आपको, एक तो बेटा हम शेल विल की जगह और कोई मॉडल भी यूज़ कर सकते हैं, हम मे का यूज़ कर सकते हैं, कैन का यूज़ कर सकते हैं, माइट का यूज़ कर सकते हैं, कुड का यूज़ कर सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। दूसरा जो इफ क्लोज है आपका वो सिर्फ प्रेजेंट इंडेफिनेट में ही हालांकि ज़्यादा यूज़ करना है, लेकिन अगर रिक्वायर्ड है तो उसका यूज़ हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में भी कर सकते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट में भी कर सकते हैं। तो ये दो चीज़ हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं बेटा टाइप्स ऑफ क्वेश्चन। यहाँ से आपका जो मेन है वो इंपॉर्टेंट, अभी तक बेसिक थ्योरी थी। अब बात करेंगे एग्जाम में क्वेश्चन किस टाइप के पूछे जाते हैं, एरर के क्वेश्चन क्या आएंगे, कहाँ पे एरर दिया जाता है और उसको हमें कैसे करेक्ट करना है। तो बेटा टाइप्स ऑफ क्वेश्चन में सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है, जो हमने कॉम्बिनेशन पढ़ा था कि if clause को रखेंगे प्रेजेंट इंडेफिनेट में और मेन क्लोज को रखते हैं बेटा फ्यूचर इंडेफिनेट में। तो इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं हम सारे अभी डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। इसमें होता क्या है बेटा, if clause को प्रेजेंट इंडेफिनेट में ना देके एग्जामिनर आपको दोनों क्लोज फ्यूचर इंडेफिनेट में दे देगा। जैसे if you will work hard you will get the job. तो इस तरह का क्वेश्चन आपको बनाया जाता है और आपसे पूछा जाएगा इसमें एरर क्या है। तो इसमें ये देखना बेटा कंडीशनल पार्ट कौन सा है, इफ आ गया तो कंडीशनल पार्ट मेरा ये है, इसको मैं फ्यूचर इंडेफिनेट में नहीं रखूंगा, इसको किस में रखना आपको, प्रेजेंट इंडेफिनेट में। तो एरर क्या हो जाएगा बेटा, यहां पे हम विल का यूज नहीं करेंगे। करेक्ट सेंटेंस जो बनेगा, if you work hard you will get the job. तो पहला जो क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि आपको दोनों if clause और main clause examiner future indefinite में बना के दे देगा। आपको ये देखना है कि if clause कौन से पार्ट में है और if clause को प्रेजेंट इंडेफिनेट में चेंज कर देना है। तो पहला एरर का क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है। अब इसमें दूसरा क्या बन सकता था बेटा, अगर यहां पे यू की जगह ही का यूज करता।
अगर इसमें यू की जगह ही का यूज करता। अब ही हो गया सिंगुलर, तो उसमें करेक्शन क्या करते, इफ ही विल तो हटाते ही, लेकिन वर्क के साथ एस और जोड़ते, इफ ही वर्क्स हार्ड, क्योंकि कोई भी सिंगुलर चीज है, ही है, शी है, किसी का नाम हो सकता है और कोई सिंगुलर चीज है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में उसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस भी लगाते हैं। तो इफ ही वर्क्स हार्ड हो जाता, ठीक है, he will get the job. तो दूसरा एरर का क्वेश्चन आपका बेटा इससे ये बनेगा, तो आपको ध्यान रखना है, अगर यहाँ प्लूरल है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, सिंगुलर है तो उसके साथ आपको एस ई एस भी लगाना पड़ेगा प्रेजेंट इंडेफिनिट में, उसको प्रॉपर आपको चेंज करना है। नेक्स्ट आते हैं टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस और क्या बनते हैं। अभी जैसे मैंने बताया कि दो उनको मिक्स कर देंगे, जैसे आपका अभी हमने पढ़ा इफ क्लोज अगर पास्ट इंडेफिनिट में हो तो मेन क्लोज में क्या आता है बेटा, सब्जेक्ट, वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तीसरा हमने पढ़ा था अगर इफ क्लोज पास्ट परफेक्ट में है तो उसमें आपको यूज करना होता है subject, would plus have plus verb की थर्ड फॉर्म। अब क्वेश्चन क्या बनता है बेटा, इसका कॉम्बिनेशन बना देंगे इनके साथ, इसका कॉम्बिनेशन बना देते हैं इसके साथ, और आपसे एरर पूछ लेते हैं कि क्या एरर है। फॉर एग्जांपल एक सेंटेंस देख लेते हैं ताकि आप लोगों को ये चीज क्लियर हो जाए। If I had known you, I would give you a lift. इस तरह का एक सेंटेंस आएगा और आपसे पूछेगा बेटा इसमें एरर क्या है। If I had known you I would give you a lift. अब देखो बेटा यहाँ पे हैड आ गया और वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई, तो ये कौन सा सेंटेंस हो गया आपका, पास्ट परफेक्ट। अब जब इफ क्लोज पास्ट परफेक्ट में है तो मेन क्लोज में यूज क्या करना था, वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बजाय यूज क्या कर दिया, वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यहीं पे एरर आ गया। अब आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा, आपसे पूछा जाता है या तो सेंटेंस इंप्रूवमेंट में आएगा या एरर डिटेक्शन में आएगा। आपको या तो फाइंड आउट करना है किस पार्ट में एरर है या इस सेंटेंस को ठीक करना है। तो ठीक करने के लिए क्या करेंगे, वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज ना करके हमें यूज करना है वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो करेक्ट क्या हो जाएगा बेटा, I would have given you a lift.
तो वुड गिव की जगह आ जाएगा would have given, would have verb की थर्ड फॉर्म, तो ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है बेटा वो एग्जाम में आते हैं। अभी ssc प्रीवियस ईयर पेपर्स में जो क्वेश्चन आए हैं कुछ वो क्वेश्चन भी हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बेटा तो इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि जो भी क्लासेज आएंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलिए अब करते हैं बेटा प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे गए हैं। आप लोग कोशिश करें, साथ ही साथ करें, आंसर करने की कोशिश करें, उसके बाद हम डिस्कस करते हैं। We shall wait till you will finish your lunch. हम वेट करेंगे जब तक आप अपना लंच फिनिश नहीं करते हैं। ये एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है और आपको बताना था कि सेंटेंस के किस पार्ट में एरर है, फर्स्ट पार्ट में, सेकंड में, थर्ड में, या सेंटेंस ठीक है इसमें कोई एरर नहीं है, नो एरर। फोर्थ ऑप्शन जो है वो नो एरर का होता है। तो आप लोग फटाफट इसको पढ़ें और बताने की कोशिश करें कि किस पार्ट में एरर है। देखिए बेटा सेंटेंस के दो पार्ट हैं, we shall wait, second is till you will finish your lunch. अभी मैंने आपको बताया था कुछ कंडीशनल वर्ड्स होते हैं जैसे until, unless, if, when, provided. तो टिल भी जो है एक कंडीशनल वर्ड है। टिल के बाद जो सेंटेंस आएगा टिल के साथ, इसका मतलब वो कौन सा क्लोज होगा आपका, इफ क्लोज होगा, और जो मेन इवेंट होगी वो मेन क्लोज हो जाएगा। तो ये इफ क्लोज है और ये मेन क्लोज है, ठीक है। अभी आपको बताया था कि एग्जामिनर दोनों फ्यूचर में बना के दे देगा। हमें करना क्या होता है बेटा, इफ क्लोज को किस में चेंज करना है, ऐसी कंडीशन में प्रेजेंट इंडेफिनेट में चेंज करना है। तो करेक्ट क्या बनेगा बेटा, मेन क्लोज में कोई चेंज नहीं होगा, वी शैल वेट टिल। अब टिल के बाद आपका इफ क्लोज शुरू हो गया। इफ क्लोज आपको रखना है प्रेजेंट इंडेफिनेट में, तो करेक्ट क्या बनेगा, टिल you will यहां से हट जाएगा और ये बन जाएगा till you finish your lunch. तो ये आपका मेन क्लोज फ्यूचर इंडेफिनेट में हो गया और इफ क्लोज प्रेजेंट इंडेफिनेट में हो गया, तो मेरा सेंटेंस ठीक हो गया। तो एरर किस पार्ट में था बेटा आपका, थर्ड पार्ट में एरर था। विल फिनिश योर लंच की जगह फिनिश योर लंच आना था, विल का यूज यहां हमें नहीं करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। John would have told you the truth if you had asked him.
जॉन तुम्हें सच बता देता अगर तुमने उससे पूछा होता तो। तो John would have told you the truth if, if यहाँ आ रहा है मतलब ये कंडीशनल इफ क्लोज है आपका। अब सबसे पहले देखते हैं बेटा कंडीशनल क्लोज जो है वो किस टेंस में है। यहाँ पे हैड आ रहा है और वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है, हैड और वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसका मतलब इफ क्लोज आपका किसमें हो गया बेटा, पास्ट परफेक्ट टेंस में। अगर पास्ट परफेक्ट में इफ क्लोज है तो मेन क्लोज किसमें होना चाहिए, मेन क्लोज में क्या यूज करेंगे हम, वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो देखते हैं इसने क्या यूज किया है। जॉन वुड हैव टोल्ड, इसने वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया है और आपका जो कंडीशनल है बेटा वो पास्ट परफेक्ट में है, तो इस सेंटेंस में कोई गड़बड़ नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर, मतलब नो एरर। ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई भी एरर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। You will not succeed unless you don't work hard. अब इसमें फिर से वही, ये भी फ्यूचर में, यू विल नॉट सक्सीड, तुम कामयाब नहीं होगे, unless you don't work hard, जब तक तुम मेहनत नहीं करोगे। अब एक कंसेप्ट और समझो बेटा, जो आपका अनटिल है या अनलेस है वो आपके बेटा नेगेटिव वर्ड्स होते हैं, और नेगेटिव वर्ड्स के साथ हम कभी भी नोट का यूज नहीं करते। तो आपको ध्यान रखना है कि सेंटेंस के जिस पार्ट में अनटिल या अनलेस है उस पार्ट में आप नोट का यूज नहीं करोगे। देखते हैं हम sentence, you will not succeed unless, unless मतलब condition, you don't work hard. अब ये आपका इफ क्लोज है, ये प्रेजेंट इंडेफिनेट में रहना था, डोंट वैसे तो प्रेजेंट इंडेफिनेट में है क्योंकि, लेकिन क्योंकि अनलेस नेगेटिव वर्ड है तो उसके साथ हम डोंट का यूज नहीं करेंगे। तो करेक्ट सेंटेंस क्या बनेगा, you will not succeed unless you work hard. Don't का यूज नहीं करेंगे क्योंकि अनलेस बेटा नेगेटिव वर्ड है, नेगेटिव वर्ड के साथ हम कभी भी नोट का यूज नहीं करते। तो इसका आंसर था थर्ड पार्ट में आपका एरर था जहां पे डोंट का यूज किया है, डोंट का यूज आपको नहीं करना है क्योंकि अनलेस नेगेटिव वर्ड है। Next question, if I had two bikes I would have given one to you. यदि मेरे पास दो बाइक होती तो मैं एक मैं आपको दे देता। अब बेटा यहाँ एक कंफ्यूजन और क्रिएट होता है, हम हेड देख के अपने दिमाग में आइडिया लगा लेते हैं कि हेड आ गया तो ये आपका पास्ट परफेक्ट हो गया।
ठीक है, ये गलत कंसेप्ट है बेटा। हैड के साथ जब वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी तब आपका पास्ट परफेक्ट बनेगा। अगर सिंपल हैड आ रहा है तो यहाँ ये सेकंड फॉर्म का काम करता है, ये पास्ट इंडेफिनेट या बोल सकते हो सिंपल पास्ट में जाता है। ठीक है, अगर सिर्फ हैड है तो वो पास्ट परफेक्ट नहीं होगा बेटा, वो पास्ट इंडेफिनेट या सिंपल पास्ट बोल सकते हो, वो सेंटेंस रहता है। पास्ट परफेक्ट होने के लिए हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करना जरूरी है। अब एग्जाम में बैठते हैं तो ये कंफ्यूजन आता है, हम हैड देखते हैं फटाफट हमारे दिमाग में स्ट्राइक होता है पास्ट परफेक्ट है तो वुड हैव थर्ड फॉर्म है तो सेंटेंस करेक्ट है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पे सिर्फ हैड का यूज किया है तो मतलब ये पास्ट इंडेफिनेट है। पास्ट इंडेफिनेट के साथ मैंने बताया वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं, तो करेक्ट क्या बनेगा इसका, if I had two bikes. Main clause में यूज करेंगे सब्जेक्ट वुड और वर्ब की first form, I would give one to you. तो यहाँ पे बेटा वुड हैव गिवन में एरर था सेकंड पार्ट में, वुड हैव गिवन ना आके क्या आना था, वुड गिव, क्योंकि आपका इफ क्लोज पास्ट इंडेफिनेट में है, पास्ट इंडेफिनेट में है तो मेन क्लोज में वुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का आपको यूज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। If I was he I would not accept the offer. अगर मैं उसकी जगह होता तो ऑफर को एक्सेप्ट नहीं करता। होता मतलब इमेजिन्ड कंडीशन है, और इमेजिन्ड कंडीशन में मैंने आपको बताया बेटा सब्जेक्ट चाहे कुछ भी हो उसके साथ आपको यूज क्या करना है, वर। तो यहाँ फर्स्ट पार्ट में एरर है, वाज नहीं आएगा, वाज की जगह वर आना था क्योंकि इमेजिन्ड कंडीशन का सेंटेंस है। Next, if he had walked fast enough he will get the bus. Had आ गया बेटा, थर्ड फॉर्म आ गई, मतलब ये पास्ट परफेक्ट में आ गया। पास्ट परफेक्ट आ गया तो मेन क्लोज में क्या यूज करेंगे, वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो he will get the bus नहीं आएगा, he would have, he would have got the bus. तो ध्यान रखना जब भी आपका पास्ट परफेक्ट आएगा तो उसमें मेन क्लोज में वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म का आपको यूज करना है। यहां तक क्लियर बेटा सभी को? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
The train will not start, the train will not start until the guard will blow the whistle. अब ये भी फ्यूचर में दे दिया बेटा, ये भी फ्यूचर में दे दिया, ट्रेन स्टार्ट नहीं होगी जब तक गार्ड विसल नहीं करेगा। तो आपको बता रखा है कि मेन क्लोज फ्यूचर इंडेफिनेट में और अंटिल आ गया, मतलब कंडीशन वाला पार्ट यहाँ से शुरू है, ये प्रेजेंट इंडेफिनेट में रखेंगे तो यहाँ पे विल नहीं आएगा, विल नहीं आएगा। सेकंड, द गार्ड सिंगुलर है तो सिंगुलर के साथ आपको एस ई एस भी लगाना है, तो ब्लो की जगह ब्लोज हो जाएगा। तो करेक्ट जो सेंटेंस बनेगा आपका वो बनेगा the train will not start until the guard blows the whistle. Guard singular है इसलिए यहाँ पे एस ई एस लगेगा, तो आपका आंसर हो जाएगा थर्ड। थर्ड पार्ट में एरर है, विल आएगा नहीं और ब्लो की जगह ब्लोज हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, if I would have realised what a bad shape our library is in, I would have done something. अब यहाँ आप ध्यान से देखोगे बेटा, जो आपका इफ क्लोज है ना तो ये प्रेजेंट में है, ना फ्यूचर में है, ना ये पास्ट में बन रहा है, ना पास्ट इंडेफिनेट है, ना पास्ट परफेक्ट है। तो जब इस टाइप का सेंटेंस आ जाएगा तो ऐसे में अभी तक हम जो चेंज कर रहे थे वो मेन क्लोज में कर रहे थे इफ क्लोज के अकॉर्डिंग, लेकिन अगर ऐसा सेंटेंस आ जाए कि आपका इफ क्लोज किसी भी टेंस में नहीं बन रहा है तो यहाँ जो चेंज करेंगे वो मेन क्लोज के अकॉर्डिंग करेंगे। मतलब मेन क्लोज में देखो क्या यूज कर रहे हैं, मेन क्लोज में यूज कर रहे हैं वुड हैव और थर्ड फॉर्म। तो मेन क्लोज में वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज हम कब करते हैं, जब आपका इफ क्लोज किसमें हो, पास्ट परफेक्ट में हो। तो इस सेंटेंस में करेक्शन के लिए हम क्या करेंगे, जो आपका इफ क्लोज है उसको पास्ट परफेक्ट में बनाएँगे। If I would have realised की जगह लिखेंगे इफ आई हैड रियलाइज्ड। तो ये जो था वुड हैव रियलाइज्ड, इसको चेंज करेंगे if I had realised, had और वर्ब की थर्ड फॉर्म पास्ट परफेक्ट में इसको बनाएँगे और मेन क्लोज में वुड हैव और थर्ड फॉर्म आ गई तो ये सेंटेंस आपका करेक्ट हो जाएगा। तो इसमें जो एरर था वो फर्स्ट पार्ट में था, आई वुड हैव रियलाइज्ड की जगह होना है I had realised. Next, had I known him I would give him lift. ये मैंने आपको बताया था, if I had known him लिख दें या हैड आई नोन हिम लिख दें, एक ही बात है। हैड भी आ रहा है, वर्ब की थर्ड फॉर्म भी आ रही है, तो ये पास्ट परफेक्ट में है आपका, पास्ट परफेक्ट में है तो मेन क्लोज में आपका क्या यूज होना है बेटा, वुड हैव और third form, I would have given him lift, ये आपका करेक्ट बनेगा। तो एरर जो था वो सेकंड पार्ट में था, वुड गिव की जगह आएगा वुड हैव गिवन।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। He commanded me as if he was my husband. उसने मुझे इस तरह आदेश दिया जैसे कि वो मेरा हस्बैंड हो। अब यहाँ इमेजिन्ड कंडीशन की बात हो रही है बेटा। जब भी इमेजिन्ड कंडीशन आएगी तो आपको ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है। सब्जेक्ट कोई भी हो उसके साथ वाज का यूज नहीं करना है, किसका यूज करना है आपको, वर का। तो इसमें एरर जो था वो बेटा सेकंड पार्ट में है, आपको वाज की जगह क्या यूज करना है, वर का यूज करना है। तो बेटा ये कुछ क्वेश्चंस थे जो आपके ssc के प्रीवियस ईयर पेपर में आए हुए हैं। आई होप कि आपको समझ में आए होंगे। अगर नहीं भी समझ में आए तो आप कमेंट छोड़ सकते हो, हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपनी क्यूरीज आप पूछ सकते हो। और अगर आपको और क्वेश्चंस चाहिए प्रैक्टिस के लिए तो आप टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कीजिए, उस पर आपको प्रैक्टिस के लिए और बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे। ठीक है बेटा, आज की क्लास ओवर करने से पहले स्वामी विवेकानंद जी का एक बहुत अच्छा कोट है जो मेरा फेवरेट है, arise awake and stop not until the goal is reached. उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। तो अगर आपका कहीं एम है गवर्नमेंट जॉब तो बेटा तब तक नहीं रुकना है जब तक कि आपकी जॉब नहीं लग जाए। अच्छे से मेहनत करो। हमारी तरफ से भी कोशिश रहेगी कि आप लोगों को बेस्ट जो है मटेरियल या क्लासेस प्रोवाइड करें। ठीक है, आपका जो भी फीडबैक है आप कमेंट्स में ज़रूर लिखें ताकि हम भी इम्प्रूव कर सकें। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करना बेटा, क्योंकि ये क्लासेस हम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कंपटीशन की तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं लेकिन उनके पास रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है। तो अगर आप इस वीडियो को शेयर करेंगे तो हो सकता है कि आप किसी ऐसे ज़रूरतमंद बच्चे की हेल्प कर पाएँ जिसको वाकई ही इस क्लासेस की रिक्वायरमेंट है। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर ज़रूर करें ताकि जिसको भी रिक्वायरमेंट है ये वीडियो उन तक पहुँच सके। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। क्लास ओवर करते हैं आज की। जय भारत, जय हिंद। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you.